आज मैं आप duplicus से शेयर करूंगे कि जब भी हम कोई भी Joseph करते हैं तब हमें कौन से चीजों का ध्यान रखना हैं कौन से चीजिए कडर नहीं करने हैं आज में वो चीज्वास छेयर करुंगे सबसे पहले चीज है वो है हमेश्या positive रहना है हम जो भी कुछ काम करते हैं या अपने manifestation के उपर भी जो भी चीज हम सोचते हैं या जो भी चीज हम manifest कर रहे हैं वो चीजों में positive रहना है हमें पूरा दिन positive रहना है ठीक है second है इस तरीके से बात करो जैसे कि वो आप already आपको मिल चुका है इस तरीके से सोचो जैसे कि वो already आपके पास है जो भी चीज आप manifest कर रहे हो ऐसा सोचो कि वो already आपके पास है या आपको मिल चुका है थर्ड है जरा भी time अपना time उसके उपर सोचने में मत लगाना कि यह चीज कैसे होगा, यह चीज अगर नहीं हुआ तो जो भी आप मैनिफेस्ट करना है, उसके अपोजेट मत सोचना, बिलकुल भी मत सोचना, उसके अपोजेट, आप जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, उसके बारे में ही सोचना है, आपको यह नहीं करना है, कि आपको वो Meditation करना है, Meditation उसके लिए करो जो आपको चाहिए, जो चीज़ आप Manifest कर रहे हो, उसके लिए आप Meditation करो, Meditation यानि की 15 मिनिट्स Meditation करो, उसके बाद 15 मिनिट्स जो है, Meditation के अंदर ही जब आपका माइन शान्त हो जाता है, वही टाइम पे Visualization स्टार्ट करो, जो भी चीज़ करते हो, वह टाइम पे आप उसे पूरी तरीके से देखो, Smell करो, देखो, उसकी आवाज सुनो, किस तरीके से उसकी आवाज है, उसे फील करो, ठीक है, देखो, टच करो, उसे फील करो, और उसकी आवाज जो है, उसे फील करो, उसे हीर करो, उसे सुनो, ठीक है, लास्ट व अगर आपके ब्रेन ने उसे एकसेप्ट कर लिया तो वो हकिकत में भी आपके पास आ जाएगी ठीक है थैंक यू सो मच और आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब करो थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू